नमस्कार, dilesh dewangan नाम है मेरा और आप सभी का DD YouTube channel पर बहुत-बहुत स्वागत है। 2024 के चुनावी मुद्दों में ये काला धन गायब क्यों है? काला धन की बातें 2024 के चुनाव में क्यों नहीं हो रही है? क्यों बात नहीं की जा रही है काले धन की? आपको याद होगा कि 2014 के चुनाव में बीजेपी ने अपने घोषणा पत्र में विदेशी बैंकों में काले धन जो जमा है उसको वापस लाने की बात की जा रही थी और ऐसे सपने दिखाए गए थे कि 2014 में जब, अ, बीजेपी की सरकार बनेगी, मोदी की सरकार बनेगी तो काला धन को हम विदेशों से वापस लाएंगे और विदेशों से वापस लाने के बाद यहाँ पर पेट्रोल डीजल के दाम है वो भी बहुत कम होंगे, अ, लाखों युवाओं को रोजगार मिलेगा, ऐसी बातें कही जा रही थी। 2014 के चुनावी मुद्दों में काला धन की वापसी एक बहुत बड़ा मुद्दा था जिसको लेकर के, अ, खूब चर्चाएं चल रही थी उस समय, अ, चाहे मीडिया जगत में हो, टेलीविज़न दुनिया में हो, हर तरफ मोदी जी के काला धन वापसी की बातें होती थी और उसका एक असर भी दिखा। 2014 में अ, काले धन को वापस लाने की बात कहना एक पार्टी का एक बहुत बड़ा देश के नागरिकों के भीतर एक अलग जगाने जैसा था कि हाँ, बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो, अ, विदेशों में काला धन है उसे वापस ला सकती है और इसीलिए पूर्ण बहुमत के साथ बीजेपी ने अपनी सरकार बनाई। देश के अंदर नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने और उसके बाद लगा नहीं कि, अ, बीजेपी का या मो-, मोदी जी का कोई इंटेंशन था, इरादा था कि, अ, जो काला धन है उसको वापस लाया जाए, क्योंकि आपको याद होगा सरकार बनते ही, अ, कानून में बदलाव किए गए और कुछ नए कानून भी बनाए गए काला धन को लेकर के, लेकिन उसका कोई खास असर दिखा नहीं। इसलिए नहीं दिखा, अगर असर दिखा होता तो 2024 में 10 साल बाद काला धन की वापसी हुई होती। अगर वापसी हुई होती और देश को बड़ा फायदा हुआ होता तो कहीं ना कहीं इसकी चर्चाएं हो रही होती, इसकी बातें हो रही होती, या बीजेपी के मैनिफेस्टो में, बीजेपी के घोषणा पत्र में इसका जिक्र होता, इस कामयाबी का जिक्र होता, लेकिन काले धन के जिक्र ही नहीं है, काले धन की बात ही नहीं हो रही है। और इसीलिए ऐसा लगता है कि 10 सालों में सरकार का इंटेंशन नहीं था, 10 सालों में सरकार का इरादा बुलंद नहीं था कि, अ, काला धन को, अ, लाया जा सके और करप्शन को मिटाया जा सके। ये इसलिए कह रहे हैं इंटेंशन नहीं था क्योंकि जो बड़े-बड़े काम थे, आपको याद होगा आर्टिकल 370 जिसका जिक्र होता था कि ये कभी खत्म नहीं किया जा सकता, इसको कोई भी गवर्नमेंट अगर हाथ लगाएगी कयामत आ जाएगा, इस तरह के डरावने स्टेटमेंट होते थे वो दिए जाते थे और हमें भी लगता था कि शायद ही हो पाए, लेकिन उसके बाद मोदी जी के गवर्नमेंट में ही ये एक ऐतिहासिक देखने को मिला, निर्णय देखने को मिला कि आर्टिकल 370 खत्म हो गया, उसे, अ, बीजेपी की सरकार ने, मोदी की सरकार ने ही खत्म किया। ट्रिपल तलाक, तीन तलाक का जो मुद्दा था, मुसलमान महिलाओं, अ, के ऊपर अत्याचार होता था, तीन तलाक का मुद्दा काफ़ी अरस-, अरसा पहले से चल रहा था और इसको भी ख़त्म करने का अगर जिक्र होता था, बहस होता था, तब भी एक वर्ग ऐसा कहता था कि इसे ख़त्म नहीं किया जा सकता, ये इस्लामिक जो संविधान है, इस्लामिक जो नियम कानून कायदे हैं उसके तहत आता है। और चूंकि जो देश है वो है ये धर्मनिरपेक्ष देश है और यहाँ सभी धर्मों के नियम कायदे, उनके संस्कृति चलती है, उनको माना जाता है, इसमें ख़त्म करना मुश्किल है ये कहा जाता था। लेकिन बीजेपी की सरकार ने, मोदी की सरकार ने तीन तलाक को भी खत्म किया। 500 साल जो पुराना मुद्दा था राम मंदिर का, राम मंदिर निर्माण का, उसको भी ऐसा लग रहा था कई बरस हो गए थे, कईयों ने आहुति दी, कईयों ने आंदोलन किए, कई कई तरह के दंगे फसाद, लड़ाई झगड़ा भी हुआ, लेकिन अंततः मोदी के गवर्नमेंट में, बीजेपी की सरकार में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का और बाकायदा राम मंदिर का निर्माण हुआ और प्राण प्रतिष्ठा भी हुआ। तो बीजेपी की सरकार में ही बड़े बड़े ऐतिहासिक फैसले भी लिए गए, काम भी हुआ। तो आखिर ये काला धन का काम क्यों नहीं हुआ, काला धन की वापसी का काम क्यों नहीं हुआ? इसलिए हम ये कह रहे हैं कि सरकार का इंटेंशन नहीं था, सरकार का इरादा नहीं था। अगर इरादा होता तो बहुत बड़ा काम नहीं था काला धन को वापसी लाने का। इसीलिए विपक्ष पार्टियां आरोप लगाती हैं, विपक्ष के नेता आरोप लगाते हैं कि ये जो काला धन को लेकर के सरकार का इरादा साफ नहीं है, बल्कि काला धन को सफेद करने के नए नए तरकीब अपनाते रहते हैं, नया नया कानून बनाते रहते हैं। और उसी का एक मिसाल है इलेक्ट्रल बॉन्ड। इलेक्ट्रल बॉन्ड के जो नियम बनाए गए हैं उसमें विपक्ष का ये कहना है कि काला धन को सफेद करने का बीजेपी ने एक बहुत बड़ा बदलाव किया है इलेक्ट्रल बॉन्ड के रूप में, और जिसका जो बड़ा स्कैम के तौर पर इस बार चुनावी मुद्दा रहा है। ये काले धन को सफेद करने का मुद्दा इसलिए भी है क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाया है कि ये सार्वजनिक आपको एसबीआई को करना होगा कि कितने लोगों ने बॉन्ड खरीदा और किसको दिया, ये सब सार्वजनिक करिए। तो उसमें से एक चीज़ सामने निकल करके आया है कि जो कंपनियों का जो आय है वार्षिक वो बहुत कम है या घाटे में चल रही है, आखिर वो कंपनियां 200-300 करोड़ का बॉन्ड क्यों खरीदेगी, क्यों 200-300 करोड़ रुपए डोनेट करेगी किसी पार्टी को। तो कहीं ना कहीं इसमें साफ तौर पर समझने का विषय है, जो दिखता है, स्पष्ट महसूस होता है कि कहीं ना कहीं इसमें काला धंधा तो है। काले धन की बात 2014 में हुई थी और 2014 से लेकर के अब तक जो हिंदुस्तान की युवा थे, किसान थे, मध्यम वर्ग, गरीब वर्ग जो था, वो ये सपने देख रहे थे कि जैसे ही काला धन आएगा देश में बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन होगा, देश के हित में बदलाव होगा, हर तरह का महंगाई, डीजल, पेट्रोल, अन्य दाम जो बढ़े दामों को भी कम किया जाएगा, लाखों रोजगार उपलब्ध कराए जाएंगे। युवा ये सोच करके बैठा था, इस आस में बैठा था कि जैसे ही मोदी की सरकार बनेगी काला धन वापस होगा और हमें रोजगार मिलेगा, हमें एक नया स्कोप मिलेगा। लेकिन कोई ऐसा बदलाव, कोई ऐसा परिवर्तन इन 10 सालों में देखने को नहीं मिला। 2014 में आपको याद होगा कि जब काला धन वापस आएगा तो 15-15 लाख रुपए भी हर नागरिक के खाते में आएगा। हालांकि बाद में बीजेपी के नेताओं ने स्टेटमेंट दिया कि ये एक जुमला वाक्य था, किसी नागरिक के खाते में 15-15 लाख रुपए नहीं आ सकता, ये पॉसिबल नहीं है। तो युवाओं के और हिंदुस्तान के लिए ये जो एक मुद्दा था काले धन का, वो 2024 में गायब हो गया है, गुम हो गया है और उसे तलाशने की ज़रूरत आज भी है, क्योंकि जब 2014 में काला धन विदेशों के बैंकों में था तो 2024 में भी है, क्योंकि वो वापस नहीं आया है, इसका मतलब वो है। और अगर वापस आया होता तो बीजेपी जैसी पार्टी, नरेंद्र मोदी जैसे नेता जो अच्छाइयों को प्रमोट करने के लिए जाने जाते हैं, प्रचार प्रसार के लिए जाने जाते हैं, और वो मैनिफेस्टो में छूट जाए ऐसा हो नहीं सकता था। लेकिन ये छूटा है काला धन का मुद्दा, और काले धन के बारे में अब जिक्र नहीं होता, उस पर बहस नहीं होती, उस पर बात नहीं होती। आप क्या सोचते हैं ये हमें कमेंट बॉक्स पर लिख करके बताइएगा, अपनी प्रतिक्रिया भी साझा करिएगा। ये वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करके आपके अपनों तक भी शेयर कर दीजिएगा कि इन मुद्दों पर बातें होनी चाहिए कि नहीं। चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हमारा परिवार बढ़ता चला जा रहा है और हम चाहते हैं कि आप भी हमारे परिवार के सदस्य बने।